Hello friends, welcome to Sharma's activities. तो आज हम आए हैं Lakshadweep और यहाँ पे मैं करूँगी स्कूबा डाइविंग। और मैं किस तरह से मतलब हमने पैकेज लिया है और कैसे यहाँ तक पहुँचे हैं ये तो आपने पहले ही देख ही लिया होगा कि हम Cordelia cruise से आए हैं और फ्लाइट से भी यहाँ पे आ सकते हैं। तो ये हम यहाँ मतलब Cordelia cruise से Lakshadweep तक कैसे पहुँचे ये मैं सब आपको इस व्लॉग में बताऊँगी, तो बने रहिए मेरे साथ में व्लॉग में। सबसे पहले तो हम ट्वेंटी सेवन्थ को Kochi में रुके, हमारा cruise वहीं पे रुका। तो वहाँ पे हमने शोर एक्सकर्जन नहीं लिया, यानी कि वहाँ से Cordelia cruise से बुकिंग नहीं करवाई और शेयर टैक्सी कर ली बाहर आके। वहाँ पे हमने एक म्यूजियम है, church है और नेवी का museum है, एक मंदिर है, एक बैक वाटर है, मतलब बोट में जाके और घूमते हैं।
This type backwater, mangrove forest, shell making, Chinese fishing net, everything. Other part here to ten kilometer, other distance, Fort Kochi, Mattancherry, historical area, palace, sin, uh, churches, temple, Chinese fishing net, everything.
ये driver साहब हमें बता रहे हैं ये सब चीज़ें।
Okay.
And then your industry first go to here, this type boat, you're going to boating, after go to city.
Okay.
Which one you select?
So there are two options.
देखिए मंदिर में केवल हिंदू ही एंट्री कर सकते हैं, एंट्री फॉर हिंदू, और शॉर्ट्स वगैरह में मंदिर के अंदर नहीं जा सकते हैं, इसलिए आप हमेशा ध्यान रखिए। Kochi में ही ये बहुत बड़ा शिवा टेम्पल है, बहुत ही सुंदर है, इसे ज़रूर देखना चाहिए। अब हम लोग जा रहे हैं Kochi के अंदर बैक वाटर में। यहाँ पे हमें नाव में बिठा के घुमाया जाएगा और इसके इन्होंने पैंतीस सौ रुपये, चार हज़ार रुपये एक बोट के मांगते हैं। हम लोग दो जने थे तो शेयर हो गया हमारा और हम लोगों ने तीन हज़ार में तय किया था। लेकिन अगर यहाँ पे नहीं भी घूमते हैं तो कोई बड़ी भारी बात नहीं है, कुछ भी नहीं है देखने लायक, बस पानी में घूमते रहो। तो हम तो cruise में वैसे ही आए हैं, इतना पानी में घूमते हैं तो मुझे तो कोई मतलब इसका कोई अर्थ ही नहीं लगा कि यहाँ पे जाना चाहिए था हमारे को, लेकिन आए हैं तो चले जाते हैं। और इस तरह से हम शाम को वापस से cruise के अंदर आ गए। हमें साढ़े चार बजे तक आप ध्यान रखिएगा cruise में वापस आना ही पड़ेगा, क्योंकि साढ़े चार पाँच बजे cruise वापस स्टार्ट हो जाता है, इसलिए आप समय का बराबर ध्यान रखिए।
Next day morning.
अब यहाँ पे हो चुकी है अट्ठाईस की मॉर्निंग, तो थोड़ा बहुत योगा कर लेते हैं और एक्सरसाइज कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा जिम खुला हुआ है। योगा भी देखिए आप, योगा भी करवा रहे हैं, बहुत अच्छा साधन है। और सुबह सुबह अंदर मतलब उसमें cruise में ही मॉर्निंग वॉक कर लेते हैं। सुबह का आप देखिए मौसम कितना सुंदर होता है यहाँ पे, उसका भी आप भी आनंद उठाइए। और फिर हम लोग ना मतलब ब्रेकफास्ट करके और lakshadweep के लिए रवाना होंगे। तो हम लोग कैसे lakshadweep जा रहे हैं वो मैं आपको बताऊं। यहाँ पे मैं एक इम्पोर्टेंट बात बताना चाहती हूँ। Kochi में तो हम अपने आप से जाए और वहाँ से भी शोर एक्सकर्जन बुक करवा सकते थे, उसमें से cruise में से भी, लेकिन lakshadweep हम बिना परमिट के नहीं जा सकते हैं। तो cruise से ही हमें बुकिंग करवानी पड़ेगी। उसमें हमें ये देखना पड़ेगा कि हमें क्या-क्या घूमना है वहाँ पे, जैसे कि बनाना राइड है, ग्लास बोट राइड है, स्कूबा है, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप वहाँ पे पूरा आपको पेपर मिलेगा, तो अच्छे से देख लीजिए और उसके अनुसार आप डिसाइड कीजिए कि आपको क्या-क्या घूमना है। हम लोग रेडी हो चुके हैं, अभी जाने में हमें देर है, इसलिए मैं दिखा रही हूँ ये सुबह का सीन आप। ये देखिए, ये एक लोहे का प्लेटफॉर्म आ रहा है जिसको कहते हैं टेंडर बोट से हम जाएंगे ना, तो उसके लिए हमारे cruise के पास में इसको लगाया जाएगा। और हमें ये हमारे कार्ड पे नंबर मिले हैं पाँच सौ पच्चीस और पाँच सौ छब्बीस नंबर, तो ये हमारे नंबर रहेंगे। हम देखो बोट से यहाँ तक पहुँच चुके हैं, इस प्लेटफॉर्म तक, दूसरे प्लेटफॉर्म तक, lakshadweep तक। और यहाँ से हम, मैं दिखाती हूँ, हमारी बोट भी दिख रही होगी आपको। ये यहाँ पे ये गाड़ियाँ खड़ी है, इन गा, ये गाड़ियाँ हमको लेके जाइए। ये देखिए ये बोट ख-, वो हमारा cruise दिख रहा है ना आपको बहुत दूर से। अब हम गाड़ियों में बैठ के अगाती बीच तक जाएंगे यहाँ से गाड़ी में बैठ के। मतलब lakshadweep जाने के लिए परमिट लेना पड़ता है। ये बहुत ही सुंदर रास्ता है lakshadweep का और हम लोग गाड़ियों में बैठ के आराम से चले जाते हैं। lakshadweep पहुंच चुके हैं। वहाँ पे ये लोकल लोग हैं, ये अपना गाना वगैरह गाते रहते हैं और लोकल जो भी गीत होता है। और वहाँ पे ये थोड़ा सा ये शरबत सा होता है कुछ जो पिलाया जाता है, welcome drink है। और ये देखिए lakshadweep कितना सुंदर है lakshadweep. मतलब lakshadweep जाने के लिए रिसेप्शन पे ही मतलब शोर एक्सकर्जन लेना पड़ता है।
इसका चार्ज का ध्यान रखना, चार्ज में ही गिर जाएगा।
उसमें आपको बताना पड़ता है कि आप स्कूबा डाइविंग करेंगे, बनाना राइड करेंगे या ग्लास बॉटम बोट करेंगे, जो भी आप करना चाहें वो आप ऑप्ट कर सकते हैं और डॉलर में उसका पेमेंट होगा। तो हमने तो स्कूबा डाइविंग करी थी और एक ग्लास बॉटम बोट करी थी। तो ग्लास बॉटम बोट में तो हमें कुछ ज़्यादा अच्छा लगा नहीं, लेकिन स्कूबा तो बेस्ट है और वहाँ जाओ तो ज़रूर करना चाहिए।
तो चार्जर का ध्यान रखना, चार्जर नहीं गिर जाए ना।
इतना क्लियर पानी है, इतना क्लियर पानी है। हमारा तो अंदर तक वो कैमरे वाला नहीं था, इसलिए अंदर की शूटिंग हम ज़्यादा नहीं कर सके, लेकिन बहुत ही सुंदर है, मतलब वो तो ज़रूर करना चाहिए, वो तो बिल्कुल भी स्किप करना ही नहीं चाहिए अगर lakshadweep जाते हैं तो। ये हमें बोट में बिठा करके बहुत दूर, मतलब पाँच से सात किलोमीटर अंदर पानी के लेके जाएंगे और वहाँ पे हमें दूसरी बोट में ट्रांसफ़र कर देंगे और फिर स्कूबा डाइविंग करवाएंगे। मतलब इतना खूबसूरत है कि आप मलेशिया, मॉरिशस सब भूल जाएंगे, इतना क्रिस्टल क्लियर पानी है। और यहाँ पे आते हो तो स्कूबा डाइविंग जरूर कीजिएगा, मैं तो यही सजेस्ट करूँगी। ये जो कोच होते हैं बहुत ही अच्छे होते हैं, मतलब इतना कंफर्टेबल करते हैं पहले, उसके बाद में ये पानी के अंदर लेके जाते हैं। मुझे भी बिल्कुल स्विमिंग नहीं आती थी, मुझे बहुत डर लग रहा था, लेकिन इन्होंने कहा घबराने की बिल्कुल बात नहीं है, पहले ये पानी के ऊपर ही कंफर्टेबल करके फिर नीचे लेके जाते हैं।
मुंह पे नहीं लगा रहे क्या?
और पानी के नीचे जाने के बाद तो बहुत ही आनंद आता है। आप लोगों ने भी ज़रूर करी होगी, नहीं करी है तो ज़रूर कीजिएगा स्कूबा डाइविंग, और बहुत अच्छा लगा मुझे। आपको पानी के अंदर बहुत तरह तरह की अच्छी अच्छी सुंदर सुंदर फिश दिखाई देगी, जैसे ऑस्कर फिश है, बॉटल नोज है, पिराना फिश है, जेली फिश है, सिल्वर फिश है, बहुत सारे तरह तरह की फिशेस देखने को मिलेगी। और एकदम समुद्र के एकदम गहराई में जाके ज़मीन को टच करके आई थी मैं, तो एकदम बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा तो। और उसके बाद में आ गई थी बहुत ज़्यादा बारिश, हमने कुछ भी शूटिंग नहीं किया। ये देखिए ग्लास बोट है और हम लोग वापस आ गए। वापस आने के बाद में म्यूजिशियन म्यूजिशियन तेजस का हमने शो देखा और बहुत ही अच्छा शो था ये, आप लोग भी जानते होंगे इनको। थोड़ी डांस पार्टी हुई वहाँ पे और फिर उसके बाद में यहाँ के लोकलाइट्स ने गाना बजाना वगैरह किया।
जो आपने पहले देखा ना अभी ये डेक टेन का मतलब सीन था, वहाँ पे डी जे वगैरह होते रहते हैं अच्छे से। और यहाँ पे काफ़ी लोग अपने ग्रुप के साथ में आए हुए थे, तो वो अपना गाना बजाना साथ में पूरा बैंड लेके आए थे, वो कर रहे थे। और जाने से पहले हमारा जो भी कैबिन कार्ड होता है उसके अंदर जितने भी पैसे होते हैं वो वापस आप, आपको रिफ़ंड करवाने होते हैं, तो वो पैसे दे देते हैं। और पूरी जाने की तैयारी हो चुकी है। कैबिन कार्ड हमेशा साथ में रखिए। कैबिन कार्ड दिखाते हुए हम लोग बाहर निकल गए और हमारा cruise का जो एक्सपीरियंस था वो बहुत ही बढ़िया था, बेस्ट था, मतलब बहुत ही अच्छा लगा। अगर आपको मौका मिलता है तो आप तो ज़रूर जाइए, बच्चों के लिए और बड़ों के लिए ही बना है ये, मतलब बहुत ही आनंद आता है। और इस तरह से हमारा ये हम लोग वापस आ रहे हैं। मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट डेस्टिनेशन वीडियो के साथ। सबसे ज़्यादा thank you तो मैं यहाँ के स्टाफ को देना चाहूँगी, बहुत ही हेल्पफुल और हम्बल होते हैं, बहुत ही हेल्प करते हैं। जहाँ भी आपको थोड़ी भी प्रॉब्लम होती है तो ये आपके साथ में खड़े रहते हैं।